Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 7 January 2022 और 7 January 2022 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current Affairs 2022 के क्वेश्चन बनते हैं तो आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग, राधे कृष्णा। चाय के प्याले के साथ आज टुडे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 7 January 2022 की हमें बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें और इसके पास लगे Bell icon के घंटा का दबा लेना ताकि जैसे हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और शेयर कर देना और कमेंट करना। जितने भी आपके भाई बंधु दोस्त हैं तो वीडियो को शेयर करना आपका काम है, शेयर करना न भूलें। और पीडीएफ हमारी टेलीग्राम पर PRATAP CLASSES सर्च करके वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वहां जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो कई विद्यार्थियों ने कल कमेंट किए थे कि सर सुबह वाली क्लास भी इंडिया की है जो लाइव किया करो। तो अभी कुछ एक दिनों की बात है, उसके बाद में आपको सुबह करंट वाली और शाम को जो राजस्थान पुलिस के लिए स्पेशल मैं लेके आता हूँ, तो दोनों क्लासें आपको कुछ एक दिनों के बाद में क्या है ये लाइव मिलने स्टार्ट हो जाएगी। अभी आपको लाइव नहीं मिल सकती, तो उस कुछ दिनों के बाद में आपको क्या है लाइव सुबह वाली क्लास है मिलने लग जाएगी। तो आइए हम बात करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखो कि हाल ही में कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य बन गया है? तो अभी बना है हिमाचल प्रदेश। कौन सा? हिमाचल प्रदेश राज्य है वो देश का पहला एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य बन गया है। मुख्य तथ्य देखते हैं। हिमाचल प्रदेश पहला एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य बना है। यह मील का पत्थर केंद्र द्वारा शुरू की गई उज्ज्वला योजना और गृहिणी सुविधा योजना के कारण हासिल किया गया था। और सरकार ने धुएं से निजात पाने के लिए उज्ज्वला योजना शुरू की है और मुख्यमंत्री गृहिणी सुविधा योजना है जो 26 मई 2018 को शुरू की गई थी। कब शुरू की गई? 26 मई 2018 को यह योजना शुरू की गई। कौन सी थी? उज्ज्वला योजना। और अभी उत्तर प्रदेश हिमाचल प्रदेश है वो क्या है पहला एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य बन गया है। अब बात हिमाचल प्रदेश की है तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? राजेंद्र अर्लेंकर। और वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर। और अभी हिमाचल प्रदेश की बात है तो हिमाचल प्रदेश ने तो अभी अभी विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब भी जीता है। और इसके साथ साथ हमारे देश के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है उन्होंने अभी 4 जल विद्युत परियोजनाओं की आधारशिला भी हिमाचल प्रदेश में रखी है। और यहाँ पर और क्या हुआ है, और स्वर्णिम अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेले की शुरुआत भी हिमाचल प्रदेश से हुई है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
हाल ही में दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला बनी है वो है हरप्रीत चंडी। कौन बनी है? हरप्रीत चंडी है दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। मुख्य तथ्य की हम बात करते हैं, कैप्टन हरप्रीत चंडी भारतीय मूल की ब्रिटिश सिख सेना अधिकारी और फिजियोथेरेपिस्ट जिन्हें पोलरप्रीत के नाम से भी जाना जाता है। एक ये ब्रिटिश सिख सेना अधिकारी है और फिजियोथेरेपिस्ट भी है और इनको उपनाम क्या है? पोलरप्रीत के नाम से भी जाना जाता है। किसको? कैप्टन हरप्रीत चंडी को। इसने क्या है, दक्षिणी ध्रुव पर एक अकेले असमर्थित ट्रैक को पूरा करने वाली अश्वेत पहली महिला बनकर क्या इतिहास रच दिया है। और इसने कैप्टन चंडी ने क्या है, चालीस दिन के अंत में सात सौ मील यानी कि ग्यारह सौ सत्ताईस किलोमीटर की यात्रा करी है। कितने दिन में? चालीस दिन के अंत में सात सौ मील ग्यारह सौ सत्ताईस किलोमीटर की यात्रा करी है। और इसने क्या है, शून्य से पचास डिग्री सेल्सियस तापमान में, कितना, शून्य से लेकर पचास डिग्री जो सेल्सियस तापमान और साठ मील प्रति घंटे की रफ्तार से क्या है, रफ्तार की जो हवा की गति है उससे जूझते हुए इसने क्या है, यह इतिहास रचा है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में ओलंपिक ट्रिपल जंप थ्री बार के स्वर्ण पदक विजेता कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो अभी एक खिलाड़ी थे, कौन? तो वो थे डान, ये थे विक्टर सानेव। कौन थे? विक्टर सानेव है। ये एक ओलंपिक ट्रिपल जंप में तीन बार स्वर्ण पदक विजेता थे, तो इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। मुख्य तथ्य की हम बात करते हैं तो ओलंपिक ट्रिपल जंप थ्री बार के स्वर्ण पदक विजेता और पूर्व विश्व रिकॉर्ड धारक विक्टर डेनिलोविच सोनेव का ऑस्ट्रेलिया में निधन हो गया है। ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, ये नहीं पूछा जाएगा कि किसका निधन हो गया है, ये पूछा जा सकता है कि कौन अभी ओलंपिक ट्रिपल जंप में तीन बार के स्वर्ण पदक विजेता कौन थे, तो ये थे डेनिलोविच सोनेव। इन्होंने ओलंपिक खेलों में सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक संघ का प्रतिनिधित्व किया था। किसका प्रतिनिधित्व? सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक संघ का प्रतिनिधित्व किया। उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर एथेंस और उन्नीस सौ चौहत्तर रोम में आयोजित यूरोपीय खेलों में स्वर्ण पदक हासिल किए हैं। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य का उच्च न्यायालय भारत का पहला कागज रहित न्यायालय बन गया है? तो वो बना है केरल का उच्च न्यायालय। कौन सा? अभी केरल राज्य का उच्च न्यायालय भारत का पहला कागज रहित उच्च न्यायालय बन गया है। मुख्य तथ्य की हम बात करते हैं तो केरल केरल उच्च न्यायालय भारत का पहला पेपरलेस कोर्ट बनने के लिए तैयार है। तो अभी कागज रहित बन गया है केरल उच्च न्यायालय है। तो सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने एक जनवरी 2022 को स्मार्ट कोर्ट रूम का उद्घाटन किया है। तो अब बात है केरल की, तो केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम और वर्तमान में केरल के सीएम कौन है? पिनरई विजयन। और वर्तमान में गवर्नर कौन है केरल के? वो है आरिफ मोहम्मद खान। कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो अभी गंगा मिशन के नए महानिदेशक कौन बने हैं? वो बने हैं जी अशोक कुमार। कौन बने हैं? जी अशोक कुमार को स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक के रूप में इन्हें पदभार ग्रहण किया है। मुख्य तथ्य देखते हैं। जल शक्ति मंत्रालय के तहत अतिरिक्त सचिव जी अशोक कुमार को जल शक्ति मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। और यह किसका स्थान लेंगे? राजीव रंजन मिश्रा का। किसका? राजीव रंजन मिश्रा का स्थान लेंगे। और इनको अशोक कुमार को भारत के रेनमैन के उपनाम से भी जाना जाता है। तो अभी स्वच्छ गंगा मिशन के ये नए महानिदेशक बन गए हैं। कौन? जी अशोक कुमार। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। जल्दी से वीडियो को शेयर जरूर कर दो, शेयर करना आपका काम है और लाइक वीडियो को आपको करना ही करना है। और कल आपको वीडियो मिल गया था कि भारत में और राजस्थान में कौन क्या है, वो आपको कल शाम को वीडियो उपलब्ध हो गया, तो उसको भी देख लें, क्योंकि बहुत से जो है नियुक्तियाँ हुई है, अभी नए नए मंत्री भी चेंज हुए हैं, तो उन उस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कौन सा जो मंत्री बना है। तो इसमें सारा आप मैटर वहाँ पर डाल दिया है, तो वहाँ पर जाकर देख सकते हो। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में प्रधानमंत्री ने राष्ट्रीय युवा महोत्सव के मेज़बान के रूप में किस शहर को चुना है? तो अभी हमारे देश के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय युवा महोत्सव मेज़बान के रूप में चुना है किसको? केंद्र शासित प्रदेश है पुडुचेरी को। किसको? पुडुचेरी को अभी युवा महोत्सव के मेज़बान के रूप में चुना है। मुख्य तथ्य देखते हैं। पुडुचेरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव की मेजबानी के लिए चुना है। और यह 25वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव कब होगा? 12 से 16 जनवरी 2022 तक पुडुचेरी में आयोजित होने जा रहा है। कब से कब तक? 12 से 16 जनवरी आने वाली अभी। और 25वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव है जो कहाँ है? पुडुचेरी। इस महोत्सव में देश भर से 18 से 22 आयु वर्ग के लगभग 7000 युवाओं के शामिल होने की संभावना है। तो एज इसमें क्या रखी गई है? 18 से 22 आयु वर्ग के लगभग कितने युवा हैं? 7000 युवाओं का इसमें क्या है संभावना जताई गई कि इतने इसमें शामिल हो सकते हैं। तो अभी इसमें जो मेजबानी के लिए प्रधानमंत्री ने चुना है तो किसको चुना है? पुडुचेरी को। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में 500 मिलियन इजराइल साइबर सुरक्षा स्टार्टअप सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किसने किया है? तो अभी 500 मिलियन में इजराइल साइबर सुरक्षा स्टार्टअप सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किया है गूगल ने। किसने? गूगल ने यह अधिग्रहण किया है। मुख्य तथ्य देखते हैं। अल्फाबेट इंक के स्वामित्व वाली गूगल ने 500 मिलियन के सौदे में इजरायली साइबर सुरक्षा स्टार्टअप सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किया है। इसने क्यों किया है? क्योंकि बढ़ते मामलों के बीच यह अधिग्रहण देश में अमेरिकी टेक दिग्गज की सुरक्षा पेशकशों का विस्तार करेगा। क्या करेगा? जो बढ़ते साइबर मामलों के बीच में क्या ये अधिग्रहण देश में अमेरिकी टेक दिग्गज की सुरक्षा पेशकशों का विस्तार करेगा। कौन? गूगल। अब बात है गूगल की, तो गूगल की स्थापना कब हुई थी? तो 4 सितंबर उन्नीस अट्ठानवे को। 4 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को गूगल की स्थापना हुई और वर्तमान में गूगल के जो सीईओ हैं वो कौन है? सुंदर पिचाई। और इसके संस्थापक कौन है? तो गूगल के संस्थापक हैं लैरी पेज और सर्गी ब्रिन। कौन है? लैरी पेज, सर्गी ब्रिन। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? कैलिफोर्निया, संयुक्त राज्य अमेरिका में। कहाँ है? अमेरिका में इसका मुख्यालय मुख्यालय है। और वर्तमान में सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। स्थापना हुई थी 4 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में अनाथों की माँ के रूप में कौन लोकप्रिय थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो अनाथों की माँ के रूप में एक महिला थी, उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, तो उनका नाम था सिंधुताई सपकाल। क्या था? सिंधुताई सपकाल। ये अनाथों की माँ के रूप में इनका लोकप्रिय नाम था। अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। तो देखते हैं ये क्यों चर्चा में है। ये सामाजिक कार्यकर्ता थी एक, उनका सिंधुताई सपकाल, जिन्होंने जिन्हें अनाथों की माँ कहा जाता है, और ये तिहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। कितनी वर्ष की? तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया। और उन्हें 2021 में सामाजिक कार्य श्रेणी में पद्मश्री से इनको सम्मानित किया गया है। तो ये आपको याद रखना है। अभी 2021 में इनको क्या है, सामाजिक कार्य की श्रेणी में पद्मश्री से इनको सम्मानित किया गया। इस वजह से यह क्या है, अभी थोड़ी चर्चा में रहेगी। सिंधुताई सपकाल, इनको अनाथों की माँ कहा जाता है, इनका निधन हो गया है और यह महाराष्ट्र की रहने वाली है। इसके अलावा इनको देखो अभी पुरस्कार और भी मिले हैं, तो इनको अलावा इनके जीवन काल में 750 से अधिक पुरस्कार और सम्मान मिल चुके हैं। तो ये पद्मश्री 2021 में इनको मिला था, सामाजिक कार्यकर्ता थी, तो आपको याद रखना है। तो कौन थी वो? सिंधुताई सपकाल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस देश ने दिसंबर में सबसे अधिक मासिक निर्यात सैंतीस बिलियन का रिकॉर्ड किया है? तो अभी हमारे प्यारे भारत देश ने दिसंबर में सबसे अधिक मासिक निर्यात सैंतीस बिलियन का रिकॉर्ड किया है। मुख्य तथ्य देखते हैं, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी प्रारंभिक आंकड़ों के अनुसार भारत ने दिसंबर में सैंतीस पॉइंट उनतीस अरब डॉलर का मॉल माल निर्यात किया है, जो एक महीने में सबसे ज़्यादा है दिसंबर महीने में। और दिसंबर 2020 के आंकड़ों से भारत का निर्यात क्या है, सैंतीस फीसदी बढ़ा है। बीस के बीस में बीस, बीस में थोड़ा कम था और इक्कीस में ये सैंतीस फीसदी बढ़ गया है। और इस वित्तीय वर्ष में भारत का जो माल निर्यात है वो 400 अरब डॉलर को पार है कर जाएगा। आने वाले समय में क्या ये 400 डॉलर को अरब को क्या है पार कर जाएगा। और भारत जल्द ही निर्यात बढ़ाने के लिए संयुक्त अरब अमीरात के साथ एक मुफ्त, मुक्त व्यापार समझौते पर क्या हस्ताक्षर करेगा। कि अभी भारत किसके साथ है, संयुक्त अरब अमीरात के साथ क्या है एक मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर करेगा जल्द ही निर्यात बढ़ाने के लिए।
अब पिछले वीडियो का क्वेश्चन था कि हाल ही में भारतीय तटरक्षक का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है, तो वो किया गया वीरेंद्र सिंह पठानिया को। अभी भारतीय तटरक्षक का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। लगभग विद्यार्थियों का आंसर सही था, तो सभी विद्यार्थियों को तहे दिल से हार्दिक शुभकामनाएं। तो सारे विद्यार्थी इसी तरह से कमेंट में जवाब दिया करो। अब कल के लिए क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस देश में कोविड नाइन्टीन का नया वेरिएंट I H U मिला है, तो फ्रांस, चीन, अमेरिका और जापान। इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अब मैंने एक नई जो एक मुहिम शुरू की है आपके लिए बहुत ही शानदार है। आपको अभी साथ साथ कमेंट में ये भी बताना है कि वर्तमान में रेल मंत्री कौन है और वर्तमान में उद्योग मंत्री कौन है, इसका भी आपको पता होना चाहिए। तो इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है, क्योंकि साथ साथ में मैं लेके चलूँगा ताकि आपको जितने भी राज्य भारत में मंत्री हैं जो जिनका पद है वो आपको याद रहे या पता चल सके। तो इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो कैसा लगा आज का वीडियो, वीडियो लाइक ज़रूर किया करो और शेयर करना आपका काम है, क्योंकि आपका प्यार स्नेह सपोर्ट ही हमारी क्या है रामबाण हमारे लिए साबित होगी। तो वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो और जो भी विद्यार्थी हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें, इसके पास लगे Bell icon की घंटे को दबा लेना ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और शाम को साढ़े सात बजे आपको इंडिया की जो राजस्थान जीके की क्लास मिल रही है, राजस्थान पुलिस के लिए स्पेशल इतिहास से संबंधित जो टॉपिक चल रहे हैं। तो कल आपके लिए कल करवा दिया मैंने राजस्थान के किसान आंदोलन, और आज शाम आपको टॉपिक मिलेगा राजस्थान के प्रजामंडल आंदोलन। तो लगातार इस सीरीज को हम आगे बढ़ा रहे हैं, क्योंकि हमारा टारगेट है राजस्थान पुलिस को क्वालिफाई करना, उसको पहुंचना, उस पर लक्ष्य को प्राप्त करना। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, राधे कृष्णा।